एक बार फिर एक बार फिर एक बार काशी में राजपाठ बाबा विश्वनात का है लेकिन व्यवस्ता माता अन्पुना ही चलाती है इप पहली बार है जब हम काशी का नमांकन अपने माई के उपस्तिती के बिना कर ले है मा गंगा ही अब हमार माई है मैंने इसलिए कहा था कि मा गंगा ने पहले मुझे काशी बुलाया था अब मा गंगा ने मुझे गोद ले लिया है और इस आज आयोजन में इतनी सारी मात्रु शक्ति की मोजूदगी मुझे अभिभूत कर रही है आप सभी समय निकाल कर यहां आई मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ साथियों मैं पार्टी के पचार में इतना भी व्यक्त होता हूँ लेकिन बनारस को लेकर हमेशा पाव निस्चिंत रहता हूँ मुझे कोई चिंता ही नहीं रहती क्योंकि सब कोट आप ही लोग समाल रहते हैं इसलिए सबसे पहले मैं यही कहूंगा इस गर्मी में अपने स्वास्त का ध्यान जरूर रखिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के घरों में जाना होता है गावों में जाना होता है बूत पर जाना होता है और इसलिए मेरा एक सुजाव है इतना ही काम करिये लेकिन पानी बहुत खुप भीजी है साथ मैं पानी हमेशा रखी है और कभी भी बीना खाये गर्द से निकलने नहीं मेरा लंबे समय का अनुभव है इतनी मेरी सदार काम आएगी मात आओ बेनो बीटे दस सान मैं पहली बार सरकार की नीतियों से लेकर निरनयों तक हमारी माताए, बेने, मैलाए केंदर में आई है इस पर उतनी जर्चा बले ही न हुई हो लेकिन ये भारत की सक्से स्टोरी का एक बहुत बड़ा फैक्टर है आप बताईए जब गर आपके बिना नहीं चलता तो देश आपके बेना कैसे चल जाता ये बात साथ वरसों तक सरकारों को समझी नहीं आई कॉंग्रेश सपा की सरकारों ने मैलाओं के साथ क्या किया केवल उपेक्षा और असुरक्षा साथियों इंडी गडबंदन की मानसिता ही महिला विरोधी है इंडी गडबंदन वाले महिलाओं को आरक्षन का विरोध करते हैं जहां इनकी सरकार आती है महिलाओं का जीना दुबर हो जाता है बनारस के लोग तो यूपी बिहार दोनों में रहे जंगल राज से परिचीत है बेहन बेटियों का गर से निकलना मुश्किल था बेटियों को सुरक्षा के डर से पढ़ाई छोड़कर गर पर बैठना पढ़ता था और सपावाले कहते थे और बेशर्मी से कहते थे लड़के हैं लड़कों से तो गल्टी हो जाती है आज सपाग के लड़के ज़रा गल्टी करके दिखाएं योगी जी की सरकार उनका वो हाल करेगी जो उन्होंने सोचा भी नहीं होगा माताओ बैनो पहली बार केंदर में ऐसी सरकार आई है जितने महलाओं के सम्मान की चिंता की उन्हें इज़्यत गर दिये इसके लिए मध्याब उडाते के मोधी टॉयलेट टॉयलेट करता रहता है टॉयलेट बनाने में लगा है ग्यारा करोड टॉयलेट बनाये है मेरी करोडो करोडो माताओं का मैंने इज़्यत गर बनाया है लेकिन मुझे पता था मेरी बहन बेटियों के लिए इसकी कितनी बड़ी जरुरत थी मोदी ने गरीब से गरीब महिलाओं के लिए बैंक खाते खुलवाए और वो भी एक रुपिये के खर्च के बिना ताकि उन्हें जो भी पैसा मिले वो सुरक्षित रह सके मोदी ने करोडों पियम आवास चार करोड से ज़्यादा घर बनाए लेकिन उसकी रजिष्ट्री महिलाओं के नाम पर करवाई ताकि करोडों माताए घर की मालकिन बनी है अब महिलाओं भी संपत्ति की मालकिन बन रही है ये बस योजनाए नहीं थी इसे नारी शक्ति को नया आत्मविश्वास मिला यही मेरा मिशन था यही मेरी सोच थी माताओ बहनों कॉंग्रेस की सरकारों के पहचान एक गाने से खूम होती है और वो गाना बहुत पॉपलर रहा है महंगाई डायन खाए जात है कॉंग्रेस आई महंगाई लाई कॉंग्रेस सरकार रही होती तो आज आपकी रसोई का बज़ेट दो गुना तीन गुना बढ़ चुका होता लेकिन यह भाजपा है एक गरीब का बेटा मोदी है मोदी लगातार प्रयास करता है कि आपके खर्चे कम हो और आपकी बचट ज्यादा बड़े मोदी ने मुप्त राशन की योजना चलाई हुई है ताकि गरीब का एक घर का क्यूला जलता रहे इससे हर परिवार के साल में करीब करीब बारा हजार रुपिय बच रहे आपको जो उजबला का सिलेंडर मिलता है उसमें भी प्रती सिलिंडर आपको तीन सो रुपिय से ज़्यादा की बचत हो रही है बनारस में करीब चालीस हजार गरों में अब पाइप से रसोई गैस की सप्लाई होती है बहुत जल्ड ही असी हजार से ज़्यादा गरों को भी पाइप से गैस मिलने वाली है इससे भी आपकी बचत बढ़ेगी माताओ बहनों पिछले दस साल में बनारस के तीन लाग से ज़्यादा लोगों का यह आकड़ा जो कोई सुनेगा तो उनको असरे होगा एक सांसरत जब समर्पित भाव से काम करता है तो कितना बड़ा काम कर सकता है आपको जानकर खुशी होगी एक सांसरत के नाते मैंने एक काम के पीछे पड़ा मैं लगातार करता रहा हमारे कासी मैं तीन लाग से ज़्यादा लोगों का मोतिया बिंद का ओपरेशन हुआ है यह छोटा काम नहीं है और हम पहमें पता है मोतिया बिंद के हर ओपरेशन में कम से कम 10,000 का खर्चा होता है यहने दो आपका 20,000 मोधि ने हाँ तीन लाग परिवारों के 10-10,000 रुपिये बचाने का पवित्र काम किया है यहाँ जनावसदी के अंदरों पर 80% डिसकाउन 80% छूट के साथ सस्ती दवा मिलती है 100 रुपिये की दवाई 10 रुपिया, 20 रुपिया, 15 रुपिये में मिल जाती है सस्ती दवा से भी बनारस के लोगों का करोर रुपिया खर्च होने से बचा है यहाँ बनारस में 90,000 से ज़्यादा गर्बवती महिलाओं को पी-ए मात्रू वंदना योजना का भी लाब मिला है इसके तहट हर गर्बवती महिला को पोशन के लिए 6,000 रुपिये सीधे मोधी सरकार उनके बैंक में खाते में जमा कराती है माताओं बेनों आयुशमान भारत योजना से बनारस के सवा लाग से ज़्यादा लोगों ने मुप्त इलाज कराया है अब हम जानते हैं हमारे परिवारों में कितनी बिमारी क्यों नहों कितनी ही पीड़ा क्यों नहोती हो लेकिन माताओं बेने काम करती रहती है गर में किसी को बताती नहीं है दर्द सहती है क्योंकि उनके मन में रहता है कि बिमारी के करना स्पताल जाएंगे बहुत बड़ा खर्चा हो जाएगा और अपने बच्चों के सर पे करज लग रहे आएगा और इसने माताओं बेने सहन करती है लेकिन बच्चों पर बोज नहीं होने देती है ये दर्द मैं जानता था और जब आपका बेटा दिल्ली में बैठा तो मैंने ताई किया अब मैं जे किसी मा को ये पीडा सहन नहीं करने पड़ेगी अस्पताल का पूरा खर्चा ये आपका बेटा मोदी उठाएगा और बनारस में जिन लोग ने इस योजना का लाब लिया है अब तक करीब करीब उनका 200 करोड रुपिया जो अस्पताल में खर्च होने वाला था वो बच गया है क्योंकि वो घर्चा मोदी ने किया है और अब तो मोदी ने ये पिताए किया है कि हमारे देश में हमारे कासी में किसी भी परिवार में 70 साल की उपर के जो भी माता, पिता, दादा, दादी, चाचा, चाची, नाना, नानी जो भी होंगे इलाज कि आपका बेटा मोदी करेगा आप अपना आयुस्मान कार बनवाईए बाकी सम मोदी पर छोड़ दीजिए माताओ बैनों मोदी ने कुछ महिने पहले ही पी-म सुर्यगर मुप्त बिजली योजना शुरू किया है यहां बनारस में 2000 से ज्यादा गरों में सोलर में महिने के 2-5,000 रुपिय बच रहे हैं मतलब साल का 25-30,000 रुपिया बच रहा है चार जुन के बार आपके आशिरवात से जब नई सरकार बनेगी तो इसका विस्तार होगा और हर परिवार को 75,000 रुपिया यह सोलर पैनल के लिए दिया जाएगा और आपका बिजली का ब दिल चीरो हो जाएगा माता ओ बेहनो इंडी गड़बंदन के नेता के खुले आम कहते हैं कि हिंदुों में जो शक्ती है न वो शक्ती का मैं विनास करके रहूँगा शक्ती के विनास की बात करते हैं लेकिन चार जुन के बाद मोधी सरकार वे तो शक्ति का विनास चाहते हैं मोधी आपकी शक्ति को महाशक्ति बना करके रहेगा मैं लगातार आपके लिए काम कर रहा हूँ आपके आसिरवाद से लगातार नई उर्जा मिलती रहती है मैं न ठकता हूँ न रुखता हूँ यही सपना लेकर चलता हूँ कि मेरे 140 करोर देशवाच्यों के जीवन की मुसिबतें चितनी कम कर सको मैं निरंतर करता रहूँ भाजपाने अपने संकल्प पत्र में तीन करोड नए घर बनाने की बात कही है मेरा एक काम करोगे आप लोग जड़ा हाथ उपर गर के बताईए मेरा एक काम करोगे सब के सब हाथ उपर करके जोर से बताईए मेरा काम करोगे आपके आवाज दूर तक जानी चाहिए मेरा काम करोगे अभी आप लोगों के घरों में संपर्क के लिए जाते होंगे महले में जाते होंगे, छोटे-छोटे इलाके में जाते होंगे चाल में जाते होंगे, बस्ती में जाते होंगे कहीं पर भी कोई परिवार अगर जोपड़ी में रहता है कोई परिवार अगर कच्चे घर में रहता है मेरी तरफ से उनको कह देना कि चार्ज उनके बाद उनको भी पक्का घर मिल जाएगा ये मोधी की गारंटी है और इसने में तीन करोन नए घर बनाने की योजना ले करके चल रहा हूँ माताई बैने सेल फेल ग्रूप की महिलाओं को हम ड्रोन पाइलोट बना रहे हैं और मैं ऐसी महिलाओं को मिला उनके खाथ हमको तो साइकल भी नहीं आती थी अब अब ड्रोन पाइलोट बन गए पूरा गाह हमको पाइलोट करके बुला रहा है और ये drone pilot बहने हमारे देश में किरशी कांत्री का नेतरुत्व करने वाली है पहले मुद्रा योजना में 10 लाख रुपया का लोन मिलता था और मुझे खुशी है कि मुद्रा योजना का सरवाथिक लाफ हमारी बहनों ने उठाया है पहले 10 लाख देते थे 20 लाख रुपया मिलेगा आपके परिवार की चिंता करने वाले मुद्रा योजना को भी 5 साल के लिए बढ़ा दिया है माताओ बैनों अगले 10 दिन हमें काशी के घर घर जाना है यहां जो हर तरफ विकासकारिय हुए है वो अबुद्पुर्वा है काशी के घर घर में हमें इन विकासकारियों की बात पहुंचानी है इनसे यहां रोजगार के भी नए मौकेया बने है पिछले 20 साल में 16 करोर से अधिक सरदालो श्रिकाशी विश्वनाद धाम में दर्सन करने आये 16 करोर लोग आने से हर प्रकार का कारोबार बढ़ता है आज पूरे बनारस में दुकानों का, जमिनों का, होटलों का, होमसे का रेड बढ़ता चला जा रहा है क्योंकि इतनी बड़ी संग्या में लोग यहां आ रहे है इसे सबसे ज़्यादा बनारस के ही लोगों को हो रहा है भूल बेचने वाला भी कमा रहा है खिलोने बेचने वाला कमा रहा है साड़ी बेचने वाला कमा रहा है नाव वाला कमा रहा है आटो रिख्षा वाला कमारा है हरे क्यों काशी में आपने देखा है आधुरी बनास डेरी खुल चुकी है वो भी हमारे गाउं के लोगों के लिए दूदूत पातकों के लिए बहुत बड़ा वर्दान साबित हुई है इससे अकेले बनारत के ही 14,000 से जादा पसुपालक जुड़े है बनास डेरी आने के बाद पसुपालकों के आमद ने सालाना सवालाथ रुपिये से जादा बड़ी है माताओ बैनो बनारत समय नारी शक्ति के लिए इतना काम हुआ है कि उसे बताते बताते देर रात हो